कि यह विल्कम बैक टो अनदर नियो ब्लॉक्स जिस रूम पर में स्टेक कर रहा हूं इस रूम का टूर में देने वाला हूं ओके गईस मैं जिस रूम पर रुका हूं यह उस रूम की बालकनी है मेरे पीछे आप यहां की लोकल मार्केट को देख सकते हैं अभी दीन का समय है बहुत ही तेज धूप खिली हुई है यहां से आप मेरे पीछे बहुत ही प्यारा भीउद देख सकते हैं ओके गईस मैं आप भी अपने रूम के पीछे की बालकनी के तरफ आ चुका हूं यहां से आप रूम के उचाई को देख सकते हैं यहां रूम फोर्थ फ्लोर पर है मैं अभी सबसे टॉप फ्लोर पर खड़ा हूं हाला कि इधर से सिर्फ विल्डिंग ही दिखते हैं मैं यहां के नाइट का भी हुए दिखाऊंगा आगे चलकर रात को और भी अच्छे दिखते हैं मैं अभी रूम के फ्रेंट एरिये की तिरफ आ चुका हूं जिधर से लोकल मार्केट दिखते हैं और हाँ इधर से पूड़ा पूड़ा कॉलकाटा स्याल्डा इस्टेशन भी दिखते हैं यह स्याल्डा इस्टेशन के पास का ही रूम है मैं बैक क्यामरे से दिखाता हूं यह दहां यहां की मार्केट यह दिखें उनकेट अप्रादाध वह देया उयार धствен Als tub यह दो ऑड़ यह दो आर इस पहां यल्योड़ ये लेखिरियो जनो मेंィंधे ब pilgrimage ऑमाल जनो में ये बैजर अभी साम होने जा रहे हैं, यहां की प्लेस कुछ ऐसा दिखते हैं, यहां सबसे व्यस्त रोड है, यहां हमेशा भीर रहते हैं ओके गैस, यही है हमारा रूम, अभी रात हो चुकी है, मैं चलता हूँ बाहर और नाइट का व्यू दिखाता हूँ रात में यहां गसेन कुछ ऐसा दिखते हैं, और यह रहा सियालदा इस्टेशन मैं चलता हूँ रूम के दुसरे तरफ और वहां क्या भ्यू भी दिखाता हूँ दिन के समय में बहुत थी धूप थी और अभी बिल्कुल साम हो चुकी है कर दो बहुत होूँ कर दो दो कर दो कर दो कर दो कर दो आज हमारा सेकेंड है कॉलकाता में सुभा हो चुकी है आट बैस तक हम चेक आउट कर जाएंगे यहां से अभी मॉर्णिंग के समय में चाल पाल बिल्कुल भी कम है मॉर्णिंग में यहां कभी और भी अच्छा दिखते हैं रात में बारीश होने के कारण अभी ठंडी हवाएं चल रही है आज हम कॉलकाता की कुछ फेमर जगों पर विजेट परने वाले हैं जैसे की कॉलकाता हावडा ब्रीज काली टेंपल और विक्टोरिया मेमोरियल चेक आउट होने के बाद सबसे पहले हम चलेंगे यहां की टूरिस्ट प्लेस कॉलकाता हावडा ब्रीज पर नेक्स्ट वीडियो पर में हावडा ब्रीज का ब्लोग बना दूंगा आप लोग उसको देख सकते हैं मिलते हैं नेक्स्ट ब्लोग में टेंगी सो मच